इस नए जहां में मानवता से भी पहने स्रिष्टी करता ने बनाया सांज सवेरा आकाश धरती और सागर बनाई और बनाए घास भूस पेड़ पौधे सारे दिन और सार मौसम और प्रकाश बनाए उसमें उस नए जीवन के लिए जोथे जल्धी रचे जाने वाले स्रिष्टी करता द्वारा रची गई हाद नई जी थी उसके अधिकार और सामर्थे की अभिव्यक्ति उसका हर विचार हर कथन उसके समर्थे का हर प्रकटि करंड जो नमून है सभी चीजों में ये एक माहा काय है वारवचाती के ग्यान हो समझ के सबसे योग्य है उसके वचन और संपादन का समय था एक ही नहीं था उनके बीच कोई अंतरा लिया विसंगते सभी नई चीजों का प्रकटन और जनम है सबूत स्रिष्टि करता के अधिकार के उसका वचन है सच्चा वो होगा जरूर पूरा जो किया गया संपन रहेगा वो सदा सरवदा ये तथ बदला नहीं कल से आज तक और इसलिए रहेगा ये ऐसा ही सदा सरवदा उसका हर विचार हर कधन उसकी समर्थे का हर प्रकटि करण बे जो नमून है सभी चीजों में ये एक महातार है मारवचादी के ग्यान हो समझ के सबसे योगे है स्रिष्टि करता का सामर्थ्य और अधिकार निरंतर करते रहते जमत का परमेश्व खीचता इनसान का ध्यान उसके करम परुन की नजरे है गड़ी जो है अचरज भरा और है उसके अधिकार के प्रयोग से उसका अदबुत्सा मर्थ्य देता आनन धियानन इनसान है चकत अतियानन दित खुशी से चहकत है वे हैं द्रावित विस्मय से भरे वे आनन्द से उचलती है इनसान के अंदर आदर और शद्धा जनमती है उसका हर विचार हर कधन उसके समर्थे का हर प्रकटि करंडे जो नमून है सभी चीजों में ये एक महातार है वानवचाती के ग्यान समझ के सबसे योग ये है स्रिष्टी करता का अधिकार और उसकी करम इनसान के दिल को आंदोलिप करते है स्रिष्टी करता का अधिकार और उसकी करम इनसान के दिल को शुथ करते है स्रिष्टी करता का अधिकार और उसकी करम इनसान के दिल को तुष्टी करते है करते है